Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर आपके पास डबल डोर रेफ्रिजरेटर वो एकदम पुराना है और वहाँ पे क्या है केबल ट्यूब उसकी निकली हुई है, तो आप उसको कैसे केबल ट्यूब को साइज़ को वहाँ पे डाल सकते हैं। या फिर आपका सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर वहाँ पे क्या है केबल ट्यूब का आपको साइज़ नहीं पता है, तो आप उसको केबल ट्यूब को कैसे लगा सकते हैं और कौन सी केबल ट्यूब लगाना चाहिए। तो आपको मैं जो केबल ट्यूब का साइज़ सजेस्ट करूँगा वो बहुत ज़्यादा बेटर है, उसकी कूलिंग भी एकदम प्रॉपर तरीके से होती है और कोई इफेक्ट नहीं होता है कूलिंग पे, बहुत अच्छे से कूलिंग करता है और आगे भी आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैं जो केबल ट्यूब का यूज़ करते हैं, अगर वहाँ पे क्या है केबल ट्यूब जो होती है वहाँ पे आपको नहीं पता है उसका साइज़ और आप केबल ट्यूब वहाँ पे रिक्वायरमेंट है, क्योंकि केबल ट्यूब के बगैर वहाँ पे कूलिंग नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है, अगर आपके सामने भी अगर ये फॉल्ट आ रहा है और आपको समझ नहीं आ रहा है कि वहाँ पे हम केबल ट्यूब कौन सा यूज करें, तो आपको क्या करना है, चाहे वो सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर हो या फिर डबल डोर रेफ्रिजरेटर हो, तो आपको जो कूलिंग जो आपको केबल ट्यूब का यूज साइज़ यूज़ करना है तो आप जीरो इकतीस केबल ट्यूब यूज कर सकते हैं। जीरो इकतीस जो केबल ट्यूब है एकदम बेटर केबल ट्यूब है और इससे क्या है कूलिंग बहुत अच्छी होती है, चाहे वो डबल डोर रेफ्रिजरेटर हो या फिर आपका सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर हो, तो कूलिंग में वहाँ पे इफेक्ट नहीं होता है और कूलिंग बेटर होती है। तो आप ये जो केबल ट्यूब है जो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, ये केबल ट्यूब बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो आप इस केबल ट्यूब का यूज़ करें। और ये जो केबल ट्यूब होती है बहुत ज़्यादा बेटर होती है, इसकी कूलिंग की परफॉर्मेंस है बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो आप ये केबल ट्यूब की जो लेंथ होगी वो आठ से दस फीट यूज करेंगे, ठीक है, आठ से दस फीट की लेंथ यूज करेंगे। उसके बाद जो आपका नीचे रह जाएगा उसको रोल बना के एक गैस का कैन लेंगे, उसमें रोल बना देंगे। उसके बाद आप टाई बैंड से कहीं भी इसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो आप केपिलरी ट्यूब जीरो इकतीस यूज करें, ये बहुत ज़्यादा बेटर है। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगे, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.